तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, इस समय भारत के अंदर लोकसभा के नए टर्म के लिए इलेक्शन चल रहा है, जिसका की नतीजा आने वाली चार तारीख यानी चार जून को लगभग छः सात दिन के बाद डिक्लेयर होना है। जैसे कि आप जानते हैं कि भारत के इस इलेक्शन के ऊपर दुनिया के कई देशों की नज़र तो है ही, ख़ास तौर से अमेरिका, रसिया, चाइना, जर्मनी और ब्रिटेन जैसे देश हैं जिनके साथ भारत का डायरेक्ट बिजनेस ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप है। लेकिन भारत के इस चुनाव के ऊपर हमारे पड़ोसी देश Pakistan की खास नज़र है और इनफैक्ट Pakistan और pakistani media भारत के इस चुनाव को लेकर के न सिर्फ इंटरेस्टेड है बल्कि कई मायनों में भयभीत भी है, जिसको कि Pakistan के कई लीडर्स और pakistani media के कई एंकर्स के बातों से साफ नज़र आता है। क्योंकि Pakistan और pakistani media को इस समय जो सबसे बड़ा डर लग रहा है वह भारत के इस चुनाव में Modi जी की सरकार फिर न बन जाए। जी हाँ, pakistani media को भारत के वर्तमान सरकार यानी Modi जी की सरकार से इतना डर लग रहा है कि इनफैक्ट Pakistan के कई लीडर्स तो खुलेआम अपना बयान दे करके न सिर्फ भारत के मुसलमानों को मोबिलाइज करने की कोशिश में लगे हुए हैं, बल्कि उनके साथ साथ माइनॉरिटी का डर दिखा करके, साथ ही साथ भारत के दलितों को जातिवाद का डर दिखा करके भारत के मुसलमानों के साथ साथ अन्य लोगों को भी Pakistan की तरफ से, pakistani media की तरफ से और पाकिस्तानी लीडर्स की तरफ से लगातार बयान दे करके, आर्टिकल लिख करके और टीवी पर डिबेट करके Pakistan यह मैसेज प्रचार करने का प्रयास कर रहा है कि Modi जी भारत के लिए ठीक नहीं है। और इनफैक्ट आप जानते हैं कि भारत के अंदर भी बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानी परस्त हैं जो Pakistan की इस थ्योरी को आगे बढ़ा करके भारत के मुसलमानों और भारत के कुछ हिंदुओं को प्रोपेगेंडा कर उनको डर दिखा करके Modi जी को हटा करके खुद सत्ता में आने का प्रयास करने में लगे हुए हैं, जिनकी बात तो समझ में आती है। लेकिन आप सोचिए कि आखिर Pakistan के लीडर्स या pakistani media ऐसा क्यों चाहती है कि भारत के अंदर Modi जी सत्ता में न आए। आखिर Modi जी ने Pakistan और pakistani media के साथ ऐसा क्या किया जिससे पाकिस्तानी इतना परेशान हैं कि वह Modi जी को भारत का प्राइम मिनिस्टर बनते हुए नहीं देखना चाहते हैं। तो उसका सीधा सिंपल जवाब यही हो सकता है कि जिस तरह से अभी Pakistan की स्थिति जो दुनिया में बनी है और ख़ास तौर से पिछले दस सालों के अंदर जब से Modi जी की सरकार बनी है, एज ए भारतीय pakmedia के थ्रू हमने देखा है कि Pakistan की स्थिति दुनिया के सामने क्या हो रखी है। Pakistan न सिर्फ पाई पाई के लिए दुनिया के आगे हाथ फैला रहा है, Pakistan अपने एसेट्स, अपने होटल, अपने एयरलाइंस, अपने माइंस को बेचने की कगार पे पहुंच गया है। और इसी के साथ साथ Pakistan जो दुनिया के अंदर इस हद तक आइसोलेट हो चुका है कि अब कश्मीर के ऊपर जिस तरह से पहले आए दिन हर तीसरा देश भारत को ह्यूमन राइट्स की नसीहत देने लगता था, वह अब लगभग बंदी हो चुका है। और अगर कोई देश फिर भी कश्मीर का राग आलापता है, भारत की Modi सरकार उसको उसी आवाज़ में, उसी टोन में इस कदर जवाब देती है कि उस देश को अपने उस बयानिए से वापस होना पड़ता है, जिसका हमने एग्जाम्पल जर्मनी का एक मिनिस्टर का बयान कश्मीर के ऊपर देखा, जिसमें भारत ने जब जर्मनी पे एक्शन लिए तो जर्मनी को बाकायदा जर्मनी के उस मिनिस्टर के बयान से वापस होना पड़ा। यानी Pakistan को कश्मीरी मुद्दे पे करारा झटका दिया है भारत की मौजूदा Modi सरकार ने। और इसके साथ साथ जो Pakistan को जो सबसे बड़ा झटका मिला है वह टेररिज्म के ऊपर, जो कि Pakistan का ब्रेड एंड बटर थी, जिसके लिए Pakistan को पैसे अरब देशों से भी मिलती थी, जिसके ज़रिए Pakistan न सिर्फ भारत के कश्मीर के अंदर बल्कि भारत के दूसरे प्रांतों में भी दहशतगर्दी के कार्य करने में सफल होता था, जिस पर Modi सरकार ने न सिर्फ इंटरनली अपने देश को मजबूत किया बल्कि एक्सटर्नली अपना पक्ष, भारत का पक्ष दुनिया सामने इस कदर रखा कि दुनिया के कई देश Pakistan को सीधा सीधा दहशतगर्द का केंद्र भी कहने लगे। और फिर मजबूरन इकोनॉमिक तंगी और इंटरनेशनल प्रेशर के बदौलत साथ ही साथ भारत सरकार का ज़बरदस्त सख्त रवैये के बाद Pakistan भारत के अंदर दहशतगर्दी करने में पिछले 10 सालों में काफ़ी असफल रहा, जिसके कारण फ्रस्ट्रेटेड Pakistan द्वारा ही बनाए गए वो आतंकी अब Pakistan को ही डसने लगे हैं। तो ज़रा सोचिए, भारत की Modi सरकार ने जो Pakistan के साथ किया है, ऐसे में Pakistan क्यों चाहेगा कि भारत के अंदर फिर से Modi सरकार बने। तो दोस्तों, इस पर आपका क्या कहना है, आप नीचे comment करके बता सकते हैं। Thank you.